लीजिए प्यारे रसगुल्लो, यहाँ पे सुबह के आपके देखिए चार बजे हैं और कक्षा नौवीं विषय आपका सामाजिक विज्ञान का त्रैमासिक परीक्षा आज 24 सितंबर का पेपर देखिए हमारे पास आ चुका है। रात के आपके दो बजे ये क्वेश्चन पेपर हमारे पास आया हुआ है। तो देखिए पूरे क्वेश्चन पेपर और पूरा आपका पचहत्तर अंकों का पेपर के साथ यहाँ पे हमारे पास देखिए सोल्यूशन भी आपका आ चुका है। तो देखिए पूरा आपका आंसर भी इस वीडियो पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चार बजे आपका ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, फटाफट देखिए रात भर आपके लिए मेहनत किया हूँ। तो चलिए आपको अगर देखिए ये क्वेश्चन पेपर आपका भोपाल से आया हुआ है, ठीक है, पीडीएफ के रूप में हमें मिला हुआ है। तो देखिए आपको जो है करना क्या है, देखिए हर जिले पर पेपर आपके चेंज हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके 70 से आपके 80 परसेंट क्वेश्चन हर जिले में आपको इसी क्वेश्चन पेपर से आपको देखने को मिलेंगे। फटाफट आप इसे अथवा सहित याद कर लो। चलिए अब आपको देखिए यहाँ पे आपको कुछ निर्देश दिए गए हैं, इसे आप छोड़ दीजिए, यहाँ से आप डायरेक्टली क्वेश्चन पर पढ़िए। देखिए फोकस करिए, छह नंबर क्वेश्चन पहला आपका दिया है भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है। देखिए दो दशमलव चार परसेंट, सात परसेंट, तेरह परसेंट या फिर आपका देखिए सात दशमलव का पाँच परसेंट। सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए आपको इसमें जो आंसर लगाना है यहाँ पे, यहाँ पे आप लगा दीजिएगा, क्या लगाइएगा आपका हो जाएगा, तो आपको आंसर जो यहाँ पे क्या करना है टू पॉइंट आपका देखिए फोर परसेंट यानी दो दशमलव चार परसेंट आपका पूरे विश्व का जो है ना क्षेत्रफल आपका भारत का है। विश्व की सबसे छोटी देखिए सबसे बड़ी अववाहित द्रोणी कौन सा है, अमेजन नदी है, गंगा नदी या फिर आपका देखिए आपका नील नदी। अगर मैं देखिए इसकी बात करूं तो आपका आंसर जो है ना यहाँ पर आपको करना है अमेजन नदी। ठीक है, आप आ नंबर आंसर कर लीजिए, फटाफट इसे लिखते जाइए कॉपी पर। इसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन, भारत में न्यूनतम तापमान कहाँ पाया जाता है, लेह में, शिमला में, चेरापूंजी में या फिर देखिए आपका श्रीनगर में। तो उत्तर देखिए आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका लेह में। अगर देखिए आपको इनका आंसर देखना है पीडीएफ के रूप में तो आपको वो भी मिल जाएगा। आप बस आप इस वीडियो पर बने रहिए। देखिए क्या लिखा है, प्रथम आपका जो विश्व युद्ध कब लड़ा गया, तो आपको इसमें जो आंसर हो जाएगा देखिए 1914 से लेकर आपका 1918 तक। ठीक है, चलिए मिल गया आंसर। अब चलते हैं क्वेश्चन पांचवा, 1917 ईस्वी को रूसी क्रांति का आरंभ कहाँ से हुआ, स्टालिन, मुसोलिनी, लेनिन या देखिए आपका कैरेक्सी। तो आपको आंसर जो करना है इसमें देखिए आपका लेनिन हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेल्सन मंडेला कहाँ के नेता है, तो नेल्सन मंडेला आपका जो है नेता है ना, ये आपके हैं दक्षिण अफ्रीका के आपके नेता हैं। ठीक है, इस पर आपको आंसर करना है। अगर देखिए इसका आपको आंसर एक साथ चाहिए, देखिए तो सभी के आपके आंसर जो है इसमें आपका देखिए आपका टिक लगा है। ठीक है, तो आपका देखिए दूसरे का आंसर आपका अमेजन, तीसरे का आंसर आपका लेह और चौथे का आंसर देखिए 1914 से 18 और पांचवे का आंसर देखिए आपका लेनिन और इसी प्रकार देखिए छठे का आंसर आपका यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका हो जाएगा। अब चलते देखिए आप किसमें रिक्त स्थान के क्वेश्चन पर।
देखो आपका जो रिक्त स्थान के क्वेश्चन आते हैं छह नंबर के, पहला क्वेश्चन पूछा गया भारत में राष्ट्रपति का कार्यकाल आपका कितना होता है। बहुत सिंपल क्वेश्चन, देखिए आपका इसमें आंसर हो जाएगा आपका पांच वर्ष होता है। और आंग सान सू की देखिए आपको इसमें पूछा गया है कहाँ की है, तो आपका म्यांमार की हो जाएंगी। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुआ आपका देखिए नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। और इसका देखिए क्वेश्चन चौथे का अगर मैं आंसर की बात करूं तो देखिए आपको इसका आपको जो आंसर है ना, देखिए क्वेश्चन पेपर आपका ये रहा। अगर मैं इनके आंसर की बात करूं तो देखिए आपको आंसर यहाँ पे ये मिल जाएगा। देखिए पहले का आंसर आपका क्या हो जाएगा पांच वर्ष, दूसरे का म्यांमार, तीसरे का हो जाएगा नौ दिसंबर आपका उन्नीस सौ छियालीस, चौथे का आंसर देखिए तृतीयक और पांचवे का आंसर विनिर्माण अर्थव्यवस्था के देखिए द्वितीयक क्षेत्र का आपका उदाहरण है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम दो हज़ार पाँच में आपका बना था। अब इसके बाद देखते हैं आपके सही विकल्प वाले क्वेश्चन। देखिए देखिए आपका ये रहा आपके सही आपके जोड़ी वाले क्वेश्चन। विश्व का सबसे बड़ा आपका देश कौन सा है, तो देखिए आपका रूस हो जाएगा। सबसे बड़े क्षेत्रफल का आप वाला राज्य कौन सा है, आपका राजस्थान हो जाएगा। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल क्या है, पांच वर्ष हो जाएगा। संघ बनाने की स्वतंत्रता क्या है, देखिए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्वतंत्रता का अधिकार हो जाएगा। बड़े गांव देखिए आपका कौन सा हो जाएगा, आपका यहाँ पे रामगंज हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार देखिए आपको जो है यहाँ पे श्रम बाल क्या है आपका यहाँ पे सिंपल सा पंद्रह से देखिए आपका यहाँ पे आपका ये दिए गए हैं, ठीक है। तो आप अगर मैं इसके आंसर की बात करूं, चलिए आपको यहाँ पे पूरा आपका लगा लगा आंसर दिखा दे रहा हूं। देखिए आपको ये मिल जाएगा सिंपल तरीके से। देखिए आपको यहाँ पे ये पूरा आपको आंसर मिला हुआ है, ठीक है। तो आप इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए। बढ़ते हैं आपके एक वाक्य फिर एक आपके शब्द में उत्तर क्वेश्चन नंबर चार पर। देखिए तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन आता है एक शब्द एक वाक्य में उत्तर। अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ पे आपका स्थित है, ये पूछा गया है। देखिए आपका बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ता है, तो आपका भूमध्य और आपका लाल सागर। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है, तो आपका हो जाएगा महानदी। और उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी के पूर्व में रूस पर किसका शासन था, आपका ये हो जाएगा देखिए आपका जार निकोलस आपका द्वितीय पर, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका पांचवा आता है लौह पुरुष के नाम से कौन जान जाती है, आप जानते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। और पंच निरपेक्ष से तात्पर्य क्या है, तो आपको हो जाएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा देखिए धार्मिक आधार पर स्वतंत्रता। अब चलिए आपको इनका आंसर लिखा हुआ आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए आपको इसका अगर मैं आंसर की बात करूं तो आपका ये मिल जाएगा आंसर, देखिए ये रहा, ठीक है। पूरे आंसर देखिए आपका पहले का आंसर आपका पे बंगाल खाड़ी, दूसरे का आंसर मिल गया, तीसरे का आंसर, चौथे का आंसर आपका ये रहा, और आपका यहाँ पे पांचवे का आंसर, और आपका ये रहा छठवें का आंसर, ठीक है। अब देखिए आपके सत्य असत्य वाले क्वेश्चन का आंसर। पहला क्वेश्चन क्या दिया, अमेरिका एक क्या आपका लोकतांत्रिक देश है, आपका ये सत्य है। नेल्सन मंडेला भारत के जननेता थे, देखिए ये तो आपके दक्षिण अफ्रीका के हैं, तो आपका असत्य करना है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान की आत्मा है, आपका ये सत्य हो जाएगा। छह से चौदह वर्ष की स्कूली बच्चों की शिक्षा में क्या आपका सर्व शिक्षा अभियान का एक महत्वपूर्ण आपका कदम है, आपका ये सत्य है। और भारत में पुरुष और महिला के साक्षरता स्तर आपके आपका समान है, देखिए आपका सत्य करना है। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना उन्नीस सौ पंचानवे में प्रारंभ हुई, आपका देखिए आपका यहाँ पे असत्य हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे छह पर।
ये देखिए, तो आपको मैंने इनका आंसर आपको पूरा दे दिया, ठीक है। और आपको यहाँ पे देखिए सत्य असत्य वाले क्वेश्चन का भी आपको आंसर यहाँ पे छह नंबर के मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। अब जो है देखिए यहाँ पर आपको जो है कौन सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका छह लिखा है, जैकोबिन क्लब के सदस्य कौन थे, इसके नेता कौन है और फ्रांस की क्रांति कब आरंभ हुई, और इसके आपको देखिए दो प्रभाव भी आपको इसमें बताना है। अब देखिए क्वेश्चन आपका जो है ना, यहाँ पे क्वेश्चन छठवां देख लीजिए और इसी के साथ देखिए आपका रूसो कौन था, फ्रांस की राजकीय क्रांति, इनका प्रभाव क्या हुआ। और क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे क्या दिया गया है, फ्रांस में चौदह जुलाई का क्या महत्व है, ड्यूमा पर टिप्पणी लिखना है, कार्ल मार्क्स को आपको पूंजीवाद पर विचार क्या है। और क्वेश्चन देखिए नौ, खूनी रविवार की घटना क्या है, पूंजीवादी का आपका समाजवादी विचारधारा में आपको अंतर बताना है। तो देखिए छह से लेकर चलिए आपका नौ तक का आंसर एक साथ आपको प्रोवाइड कराते हैं। देखिए यहाँ पे आपको जो आंसर है आपको यहाँ से ये मिलना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे छह का आंसर आपका ये रहा, जैकोबिन आपके क्लब के बारे में। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका छह का आंसर आपको यहाँ पे ये लिख देना है। इसमें जैकोबिन क्लब के सदस्य मुख्य रूप से समाज के कम समृद्ध वर्ग थे। इनमें छोटे दुकानदार, जूता बनाने वाले, पेस्ट्री बनाने वाले, घड़ीसाज, मुद्रक जैसे कारीगर आदि आपका देखिए नौकर और दिहाड़ी आपके देखिए मजदूर आपके शामिल थे, ठीक है। ये पूरा आंसर कर लीजिए। और छह का देखिए आपका अथवा का आंसर क्या करना है, यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति फ्रांस और उपनिवेशों में सामाजिक और राजनीतिक उथल पुथल का समय था जो सत्रह सौ नवासी से शुरू हुआ था। आपका ही पूरा उत्तर छह का आपका अथवा लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका सातवां क्वेश्चन आपका आंसर आपका ये रहा। इसमें आप, आपको देखिए फ्रांस में चौदह जुलाई का आपका महत्व क्या है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। तो देखिए आपको पूरा आंसर लिख देना है। फ्रांस में चौदह जुलाई को बैस्टिल दिवस मनाया जाता है क्योंकि इस दिन साल सत्रह सौ नवासी में पेरिस के बैस्टिल जेल पर हमला हुआ था और यह हमला फ्रांसीसी क्रांति का एक अहम घटना थी। बैस्टिल दिवस की फ्रांस का राष्ट्रीय दिवस भी कहा जाता है और इस दिन को मनाने के पीछे आपके कई आपके मकसद हैं, ठीक है। आपको ये उत्तर करना है। अब देखिए पूरा आंसर आपका लीजिएगा। इसके बाद देखिए आपका आता है यहाँ पे पूरा आपको आंसर करना है। सात का देखिए आपका जो अथवा क्वेश्चन था पूछा गया था रूसो कौन थे, फ्रांस की राज क्रांति में क्या प्रभाव है। देखिए आपका जो रूसो थे ना, यहाँ पे लिखा हुआ है एक जिनेवन दार्शनिक, लेखक और संगीतकार थे, ठीक है। इनके बारे में देखिए पूरा आपको आंसर ऐसा ही आपको लिखना पड़ेगा, पूरा पूरा आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन आठवां आता है, पूछा गया था ड्यूमा पर आपको टिप्पणी लिखना है। तो क्वेश्चन आठ का आंसर देखिए, रूसी साम्राज्य में ड्यूमा की आपकी कुछ बातें। रूसी देखिए ड्यूमा क्या है, रूस, रूस का संसद है, जैसे हमारे यहाँ संसद होता है तो आपका रूस का संसद कहलाता है ड्यूमा और इसे निचला सदन कहते हैं। इसे 1905 में रूसी क्रांति के बाद जार निकोलस द्वितीय ने गठित किया था। पूरा आंसर देखिए आप कर लीजिएगा, ठीक है। आपको मैं पढ़कर नहीं बताता हूँ जिससे आपका यहाँ पे टाइम वेस्ट ना हो।
अब देखिए क्वेश्चन आपका जो है आठ का अथवा क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि कार्ल मार्क्स का पूंजीवाद पर विचार क्या है, तो इसका आंसर देख लीजिए आपका क्वेश्चन आठ का अथवा का आंसर ये रहा आपका। देखिए कार्ल मार्क्स का आपका मानना था कि पूंजीवाद एक ऐतिहासिक चरण है और अंतः आंतरिक विरोधाभास के कारण स्थिर हो जाएगा। इसके बाद देखिए समाजवाद आएगा, आपका ये पूरा आंसर आपको देखिए लिखना पड़ेगा, इसे पूरा आंसर लिख लेंगे, आपके नंबर यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, दो नंबर है तो आपको दो नंबर के हिसाब से आपको कर लेना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन नौ का आंसर आपका क्या है, देखिए क्वेश्चन आपका नौ जो है आपसे पूछा गया था खूनी रविवार की घटना आपका यहाँ पे क्या थी। तो देखिए खूनी रविवार क्या, देखिए बाईस जनवरी उन्नीस सौ पाँच को रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में इस घटना में जार सेना ने शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन कर रहे मजदूरों और उनके परिवारों पर गोलियां बरसाई थी और इसी को देखिए क्या आपका यहाँ पे खूनी रविवार भी कहा जाता है। ठीक है, पूरा आंसर कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए आपका जो यहाँ पे नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है अथवा का, देखिए नौ के आपका अथवा का आपका जो क्वेश्चन था इसमें पूछा गया था कि आपका पूंजीवाद का समाजवादी विचारधारा में आपको दो अंतर बताना है। तो देखिए आपको यहाँ पे आपका ये रहा, देखिए दो अंतर आपको यहाँ पे लिखना है। पहला तो आपको यहाँ पे ये लिख देना है समाजवाद एक आर्थिक और राजनीतिक व्यवस्था है, और इसी तरह देखिए आपका दूसरा पॉइंट समाजवाद की अक्सर आलोचना सामाजिक सेवा कार्यक्रमों के प्रावधान के लिए की जाती है, और आपका तीसरा पूंजीवाद की अक्सर आलोचना आय असमानता और सामाजिक आर्थिक वर्गों पर यहाँ पे की जाती है। तो पूरा आंसर आपको देखिए आपको लिखना पड़ेगा और ये पूरा आंसर कर दीजिए। क्वेश्चन देखिए आपको जो दसवां है, पहले चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन देखिए मैंने आपको छठा, सातवां और आपका आठवां हो गया, नवा और दसवां मैंने दे दिया, ठीक है, नौ तक। अब देखिए क्वेश्चन दसवां, उदारवाद पर आपको टिप्पणी लिखना है और प्रथम विश्व युद्ध में रस की आपका देखिए आपको यहाँ पे क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। और क्वेश्चन देखिए ग्यारहवां, भारत में देश के पड़ोसी देश के नाम और कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरती है। साथ में देखिए रेशम मार्ग पर आपको टिप्पणी करना है और रेशम मार्ग पर आपको देखिए इसमें पूरा आंसर चलिए आपको देते हैं। बांगर और खादर में अंतर, पूर्वी घाट और आपको देखिए पश्चिमी घाट में अंतर पूछा गया है। प्रवाल से आप क्या समझते हैं, भारत के उत्तरी मैदान का आपको वर्णन करना है। अगर मैं देखिए इसके आंसर की बात करूं, देखिए क्वेश्चन आपको जो दस का आंसर करना है उदारवाद, तो उदारवाद के बारे में आपको टिप्पणी लिखना है। तो देखिए उदारवाद में आपका पूरा टिप्पणी ये आपको उत्तर करना है। दस का जो आपका अथवा क्वेश्चन था उसे पूछा गया है आपका प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ और इस पर क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। देखिए तो देखिए आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन था आपका और इसका आंसर भी आपको यहाँ पे पूरा दिया गया है। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध में रूस, इंग्लैंड और फ्रांस की ओर से युद्ध में सम्मिलित हो गया, परंतु पर्याप्त पर्याप्त देखिए अस्त्र शस्त्र के रसद के अभाव में इस युद्ध में रूसी सेना को अपार हानि हुई। देखिए पूरा आंसर कर लीजिएगा। क्वेश्चन आपको गहरा पूछा गया था यहाँ पे भारत के पड़ोसी देश के नाम, तो देखिए आपका पाकिस्तान, अफगानिस्तान और नेपाल, भूटान, चीन और म्यांमार और बांग्लादेश आपको ये करना है। कर्क रेखा देखिए किन किन राज्यों से होकर गुजरती है। क्वेश्चन ग्यारह का आपका आठवां क्वेश्चन था, आंसर कर दीजिए। कर्क रेखा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। क्वेश्चन देखिए आपका जो बारहवां है, देखिए इतना मेहनत हम आपको रात को जाग कर करते हैं, तो इसके लिए इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करके जाना है मेरे प्यारे रसगुल्लो, और साथ में देखिए बेल आइकन प्रेस कर लेना है। लाइक तो कर ही देना वीडियो, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत करते हैं, और चैनल सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। फटाफट सब्सक्राइब कर दो। इसके बाद आपके बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ठीक है। कर दिया सब्सक्राइब, चलिए देखते हैं क्वेश्चन बारह आपको जो है रेशम मार्ग पर टिप्पणी। तो देखिए क्वेश्चन आपका बारह का आंसर आपका रेशम मार्ग का टिप्पणी आपका यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है। ये रहा देखिए, तो क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे जो है ये रहा आपका यहाँ पे क्वेश्चन रेशम मार्ग पर आपको टिप्पणी। देखिए मध्यकाल में ऐतिहासिक, व्यापारिक और सांस्कृतिक मार्गों का एक समूह था जिसके माध्यम से एशिया, यूरोप और अफ्रीका से आपके जुड़े हुए थे। पूरा आंसर कर दीजिएगा। और देखिए आपको जो क्वेश्चन था ना, यहाँ पे आपको जो पूछा गया है क्वेश्चन नंबर आपका देखिए बारह का आपको जो अथवा क्वेश्चन था उसमें आपका मानक यमुनोत्तर पूछा गया था। तो उसे देखिए आपका यहाँ पे तात्पर्य मानक यमुनोत्तर का तात्पर्य किसी देश के लिए चुना गया यमुनोत्तर जिसके समय देखिए समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। जैसे भारत का मानक समय क्या है देखिए यमुनोत्तर बयासी डिग्री तीस पूर्व यमुनोत्तर है, यह रेखा प्रयागराज से होकर जाती है, ठीक है। यहाँ पे और ग्रीनविच माध्य से समय साढ़े पाँच घंटे आपके आगे है। अब देखिए आपको क्वेश्चन जो आपको यहाँ पे आया है तेरहवा नंबर, ठीक है। तेरहवें नंबर में आपको पूछा क्या गया था, यहाँ पे आपका पूछा गया था आपका बांगर और खादर में आपको अंतर। सिंपल से देखिए बांगर और खादर में अंतर आपका देखिए नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं और प्राचीन जलोढ़ मिट्टी को आपका बांगर कहते हैं। इसी तरह देखिए खादर मिट्टी बांगर मिट्टी से आपका अधिक उपजाऊ होता है और बांगर मिट्टी खादर मिट्टी से आपका कम उपजाऊ होता है। इसके बाद देखिए आपका जो है पे नेक्स्ट क्या पूछा गया है, यहाँ पे पूछा गया है देखिए देखिए आपको इसे पूरा आपको कर लीजिएगा। इसके बाद आपको तेरह का अथवा पूर्वी घाट और आपका पश्चिमी घाट में आपको अंतर पूछा गया था। चलिए आपको इसका आंसर आपको प्रोवाइड करा देते हैं। ये देखिए आपका पूर्वी घाट और आपका पश्चिमी घाट पूछ बताया गया है। भारत दक्षिण के पठार में पूर्वी सिरे पर स्थित पूर्वी घाट कहलाते हैं। और देखिए इसमें कौन सी नदी आती है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि नदियां बहती हैं। और इसी के साथ देखिए आपको यहाँ पे जो है सेवरा और जाबेड़ी की पहाड़ियाँ, महेंद्रगिरी देखिए आपका सबसे ऊंचा चोटी है। और इसमें देखिए दक्षिण भारत के पश्चिमी सिरे पर स्थित आपका पश्चिमी घाट कहलाते हैं। और इसके देखिए आपका पे अनेक छोटी छोटी नदियाँ बहती हैं। और ये देखिए आपका अन्नाई मुदी और इसके देखिए आपका पे पूरा आपको चोटी आपको दिया गया है, आंसर कर लीजिए। इसके बाद देखिए आपका जो है क्वेश्चन चौदह, प्रवाल से आप क्या समझते हैं, ये पूछा गया है। तो देखिए आपका प्रवाल पालिप से कम समय में एक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी है जो कि समूह में रहते हैं। इनका विकास छिछले और गर्म जल में होता है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है और प्रवाल स्राव एवं प्रवाल अस्थियां टीलों के रूप में आपका विक्षेपित होती हैं, ठीक है। आपका ये तीन प्रकार के देखिए आपका प्रवाल रोधिका, तटीय प्रवाल भित्ति और आपका प्रवाल वलय द्वीप, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन आपको जो पूछा गया था भारत के उत्तरी मैदान का आपको वर्णन करना है। देखिए अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो देखिए भारत का आपका उत्तरी मैदान का वर्णन पहले आपका निर्माण करना है और दूसरा देखिए पॉइंट आपका यहाँ पे विस्तार हो गया, ठीक है। तो इस पर देखिए आपका यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन है तो आपको दो ही वर्णन करना है। इसके बाद आपका जो पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था इसमें देखिए क्वेश्चन आपका जो पूछा गया था, चलिए पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए आपको आंसर मिल गया चौदह तक आंसर पूरा, देखिए मैंने आपको इनका आंसर प्रोवाइड कर दिया। अब पंद्रहवा देखिए जल विभाजक का कार्य क्या है और नमामि गंगे नर्मदा योजना पूछा गया है।
तो यह रहा देखिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा कौन सा जल विभाजक का आपका यहाँ पे कार्य का। तो पूरा देखिए आपको आंसर मिल जाएगा इसमें। यहाँ पे लिखा है ना, उच्च भूमि जैसे पर्वत और दो पड़ोस पड़ोसी अपवाह द्रोणियों को अलग करता है, उसे कहते हैं आपका जल विभाजक। जैसे देखिए सिंधु और गंगा नदी तंत्र के बीच का आपका जल आपका जल विभाजक कहलाएगा। अंबाला और उसके जल विभाजक पर स्थित है। अथवा क्वेश्चन देखिए पूछा गया था नमामि गंगे आपका परियोजना के बारे में। देखिए आपको यहाँ पे यह केंद्र सरकार की योजना है, 2014 में आपका शुरू किया गया था और इसका आपका गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने के लिए और गंगा नदी को देखिए पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से आपका पे किया गया था। ठीक है, आंसर कर लीजिए। और आपका देखिए क्वेश्चन आपका जो सत्रहवां आता है, देखिए क्या पूछा गया है, आपका लोकतंत्र का अर्थ क्या है और लोकतंत्र की परिभाषा। अठारहवां देखिए संविधान क्या है, इसकी विशेषता, भारतीय संविधान कब लागू हुआ और राष्ट्रीय पर्व क्यों मनाते हैं। और उन्नीसवां देखिए पंथ निरपेक्ष और इसके साथ देखिए आपका रबी और खरीफ फसलों में अंतर। बीसवां देखिए भारत के मानचित्र में आपको दर्शाना है गंगा, सतलज, दामोदर, कृष्णा, नर्मदा और ताप्ती महानदी। और इसी के साथ देखिए चिल्का, सांभर और आपका बूलर और पुलिकट आदि आपको यहाँ पे भरना है। ठीक है, चलिए आपको दिखाते हैं क्वेश्चन बीस तक का पहले आपको एक साथ उत्तर। देखिए तो आपको यहाँ पे जो है मिल जाएगा क्वेश्चन। देखिए आपका पे आपका कौन से नंबर का आंसर आपका ये रहा, देखिए यहाँ पे ये रहा आपका क्वेश्चन सोलह का आंसर। तो सोलह का आंसर देखिए आपको यहाँ पे बताना है हिमालय से निकलने वाली आपके नदियों की विशेषता। देखिए तो आपका यहाँ पे पहला विशेषता, दूसरा, तीसरा और आपका यहाँ पे चौथा मिल जाएगा। ठीक है, सोलह का आपको देखिए जो आपका अथवा का है उसमें आपको क्या पूछा गया है यहाँ पे, ये देखिए इसका आंसर पूरा हो गया ना। अब इसके बाद देखिए सोलह का आपको जो अथवा पूछा गया था इसमें नदी प्रदूषण रोकने के लिए आपको यहाँ पे उपाय, तो देखिए आपको उपाय कौन कौन से हैं, आपका कम करने के उपाय आपका पहले देखिए इसके लिए निराकरण के लिए सरकार द्वारा कानून बनाया जाए। दूसरा कचरे के नदियों में प्रवाहित करने आपको प्रतिबंध लगाया जाए, सीवेज लाइनों को आपको जल से परिष्कृत किया जाए और सरकार द्वारा समय समय पर नदियों की सफाई कराई जाए। ठीक है, और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका जो सत्रहवां है लोकतंत्र का आपको देखिए इसमें आपको बताना था कौन सा आपका अर्थ स्पष्ट करना था। तो देखिए पूरा आंसर आपको ये दिया गया है। सत्रह का आपको जो अथवा क्वेश्चन था इसमें पूछा गया था लोकतंत्र की विशेषता, तो देखिए आपको आंसर जो है आपका अथवा का आंसर आपका यहाँ पे ये हो जाएगा। प्रजातंत्र की विशेषता, जनता प्रभुसत्ता की स्वामी और शासन का संचालन, आपको इन चार पॉइंट में आपको आंसर करना है। क्वेश्चन देखिए आप अठारह में पूछा गया था संविधान क्या है और इसकी विशेषता। देखिए तो आपको कह रहा है संविधान का पहले आपको अर्थ लिखना है। संविधान लिखित नियमों की इस प्रकार की किताब है जिसे किसी राष्ट्र रहने वाले सभी नागरिक सामूहिक रूप से आपका मनाते हैं। देखिए आपको इन पॉइंट के आधार पर इनका आंसर भी आपको रेडी करना पड़ेगा। अठारहवां का देखिए जो आपको अथवा क्वेश्चन था, भारतीय संविधान कब लागू हुआ और इसको देखिए राष्ट्रीय पर्व में क्यों मनाते हैं, तो भारतीय संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था और इसी दिन की याद में छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाते हैं। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन आपका जो उन्नीसवां है, पंथ निरपेक्ष आपका देखिए संविधान आपका क्या है, तो देखिए इसका आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा उन्नीस को आंसर। भारतीय संविधान में वर्णित पंथ निरपेक्षता का अर्थ है भारत एक ऐसा पंथ निरपेक्ष राज्य है जहाँ सभी धर्मों का प्रति तटस्थता और निरपेक्षता का आपका भाव होता है। पूरा आंसर देखिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, आपको इन पॉइंट के आधार पर देखिए आंसर कर लेने हैं, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन आपका उन्नीस का अथवा क्वेश्चन देखिए, इसमें आपको पूछा गया था रबी और खरीफ फसलों में अंतर। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है इसका। देखिए रबी और खरीफ में आपको यहाँ पे बताया गया है रबी की आपकी जो फसलें हैं देखिए गेहूँ, जौ, जई, चना, सरसों, अलसी, मटर, आलू। और खरीफ की फसल देखिए आपको पे चावल, मक्का, बाजरा, रागी, दालें, सोयाबीन, मूंगफली और गन्ना, कपास और जूट। आपको ये देखिए और इनके बारे में देखिए जो आपका इनको देखिए ये पूछा गया इसमें कि रबी फसल जो है सर्दियों के मौसम में अक्टूबर से दिसंबर के बीच बोया जाता है और अप्रैल मई में काटा जाता है। जबकि खरीफ की फसल देखिए इसमें आपको यहाँ पे जून जुलाई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में, जैसे आपका धान की फसल हो गया अब सितंबर अक्टूबर में काट लिया जाएगा। खरीफ की फसल देखिए आपको बढ़ने के लिए ज़्यादा पानी की जरूरत होती है और इसके लिए किसान इन्हें मानसून की शुरुआत कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन आपका जो है उन्नीस हो गया। अब क्वेश्चन आपका देखिए आपको जो इसमें बीस नंबर है इसमें आपको भरना था गंगा, सतलज, दामोदर, कृष्णा। आपको यहाँ पे चित्र पर देखिए आपको यहाँ पे सतलज आपको मिल जाएगा, नर्मदा मिल जाएगा, यमुना मिल जाएगा, गंगा मिल जाएगा और इसी के साथ देखिए आपको यहाँ पे ताप्ती महानदी। देखिए आपको इसका जो है ना आपको इसका आंसर देना था, क्वेश्चन बीस का आंसर आपको इनको भरना था। तो देखिए पूरा आपको भर देना है यहाँ पे नर्मदा, कृष्णा आपको ये सभी आपके दिए गए हैं, आपको इसे भर लेना था, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इनको भरने के बाद आपको जो है यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से देखिए आप इसे भर लिए होंगे, ठीक है। और भरने के बाद देखिए इसमें कैसे करना है आपका, इसके अथवा क्वेश्चन बीस के आपको अथवा में देखिए आपको इसमें चिल्का, सांभर, बुलर, पुलीकट आदि आपको भरना था। तो देखिए आपका ये रहा क्वेश्चन, यहाँ पे देख लीजिए। और इनको आपको कैसे भरना है आपको मैं ये भी बता देता हूँ। देखिए ये रहा आपका यहाँ पे पुलीकट आपका लेख है, ठीक है। और इसी तरह देखिए आपका कोलेरू आपका यहाँ पे मिल जाएगा, सांभर आपका यहाँ पे ये है और गंगा देखिए आपका यहाँ पे ये मिल जाएगा। और देखिए गंगा तो आपका हो गया, बुलर की बात कर रहा है, बुलर आपका यहाँ पे मिल जाएगा। और इसी के साथ देखिए आपका चिल्का आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, ठीक है। चिल्का आपका यहाँ पे ये है, इस पर कर लीजिए। अब इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन इक्कीस बात है। इसमें देखिए क्वेश्चन क्या था, पंजाब में खेती की आपका लागत बहुत तेजी से बढ़ रही है, इस कथन को देखिए आपको यहाँ पे क्या करना है, स्पष्ट करना है। अगर देखिए इसके आंसर की बात करूं तो क्वेश्चन आंसर देखिए इक्कीस का आपको ये मिल जाएगा। और बाईस का देखिए अर्थव्यवस्था, देखिए हरित भारत में हरित क्रांति का टिप्पणी की बात कर रहा है तो इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, ठीक है। टिप्पणी आपको लिखने के लिए बोल रहा है तो आप देखिए इसमें टिप्पणी भी कर लीजिएगा। ये रहा आपका इसके आंसर। देखिए हरित क्रांति का आपको टिप्पणी कैसे लिखना है, तो देखिए आपको यहाँ पे हरित क्रांति के बारे में आपको लिख देना है। नवीन वैज्ञानिक तकनीक के उपयोग के कारण आपका अभूतपूर्व वृद्धि करना ही आपका हरित क्रांति है। 1960 के दशक में भारतीय कृषि इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण कदम उठाया गया और इसी के फलस्वरूप देखिए कृषि में आपका अभूतपूर्व उत्पादन हुआ और इसे दिया गया हरित क्रांति का आपका नाम, ठीक है। इसे देखिए पूरा आपका विशेषता है आपको लिख देनी है इन पॉइंट के आधार पर। और इसके बाद देखिए बाईसवां, अर्थव्यवस्था की प्राथमिक, द्वितीयक और आपका तृतीयक क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, इसको आपको बताना था। देखिए आपका ये रहा क्वेश्चन और इसका देखिए आपको आंसर में आपको बेरोजगारी क्या है, प्रच्छन्न मौसमी बेरोजगारी में आपको अंतर बताना है। देखिए आपको क्वेश्चन बाईस का आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे ये रहा आपका प्राथमिक अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र आपको ये मिल जाएगा, द्वितीय क्षेत्र देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा और आपका ये रहा आपका तृतीय क्षेत्र, ठीक है। इसी के साथ देखिए आपका बेरोजगारी के बारे में अथवा का आंसर क्वेश्चन बताना है, तो इसका आंसर देखिए आपको बेरोजगारी का आपको अर्थ लिखना है और इसी के साथ देखिए आपको इसमें बताना है आपका देखिए प्रच्छन्न और मौसमी बेरोजगारी। देखिए प्रच्छन्न आपका जो है बेरोजगारी क्या होता है, देखिए ये आपका लिखा है कि जब आपका किसी व्यवसाय में आवश्यकता से अधिक आपके श्रमिक लगे हों तो उन्हें क्या कर दिया जाता है, देखिए बाहर कर दिया जाता है और इससे काफ़ी श्रमिक जो है इस अवस्था में आपका होते हैं कि इन्हें देखिए व्यवसाय से हटा लिया जाए तो कुल उत्पादन में कोई कमी नहीं आती, लेकिन उनको जो है देखिए बेरोजगार आपका हो जाते हैं। और इसी के साथ देखिए आपको यहाँ पे ये आपका मौसमी बेरोजगारी के बारे में बात, बात किया गया है कि आपका देखिए लोग वर्ष भर कुछ महीने रोजगार प्राप्त नहीं कर पाते हैं और खासकर देखिए आपको कृषि में होता है। देखिए आपका जो है यहाँ पे आपको बताना है मौसमी बेरोजगारी के बारे में। और देखिए लास्ट आपका जो है गरीबी उन्मूलन के लिए वर्तमान सरकार के रणनीति पर चर्चा कीजिए और भारत में देखिए आपका निर्धनता के आपको कारण बताना है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए तेईस का आपको जो आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये आपका देखिए निर्धनता उन्मूलन के बारे में आपको देखिए गरीबी उन्मूलन की वर्तमान सरकार की रणनीति, तो देखिए आपका पहला आपको इसे पूरा लिखना है और आर्थिक समृद्धि को प्रोत्साहन, दूसरा लक्षित निर्धनता का निरोधी कार्यक्रम आपको करना है। और तेईस का देखिए आपका अथवा जो है इसे पूछा है भारत में निर्धनता का आपका कारण क्या है। देखिए पहला आपका देखिए तीव्र गति से बढ़ती जनसंख्या, बहुत तेजी से आपका जनसंख्या बढ़ रहा है। और देखिए इसी के साथ देखिए क्या है आपका यहाँ पे है पूंजी निर्माण का अभाव है, पूंजी नहीं होता है लोग पास, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है और कीमत स्तर में आपका वृद्धि। तो आपको देखिए इस प्रकार देखिए पूरे क्वेश्चन पेपर का आपको आंसर प्रोवाइड करा दिया गया है। इस प्रकार देखिए आपका यहाँ पे सामाजिक विज्ञान के पेपर में बिल्कुल आप गर्दा उड़ा कर आइए। वीडियो को लाइक और चैनल को आप सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।